देखिए एक ये कंपनी है, थोड़ी सी रिस्की है, लेकिन जहाँ तक चार्ट देख के मुझे लग रहा है कि अब इसमें अप ट्रेंड शुरू होने जा रहा है और ये वापस इस रेट पे लौट के नहीं आएगी। छोटा पैसा आप लगा सकते हो इस कंपनी में। विसागर पॉलीटेक्स, इसका नाम विविधा भी है और फंडामेंटल तो सब ख़राब हैं इसके, लेकिन कुछ ना कुछ इसके अंदर अच्छा हो रहा है और वो जो है चार्ट पे दिखने लगा है। तो छोटा पैसा आप इसमें लगा सकते हो, पाँच सौ, हज़ार रुपये, दो हज़ार, जितना आपको लगे कि खा पी के खर्च हो जाएगा तो आपको बुरा नहीं लगे। कुछ तो बेहतर शुरू हो गया है इसमें और अभी ये शुरुआती स्टेज है। यहाँ से अगर ख़रीद लिया तो आगे बड़ा पैसा बन सकता है। अभी छत्तीस करोड़ का पेनी स्टॉक है, शायद माइक्रो माइक्रो में आता है या ऐसे ही आता है। अब कर्ज भी है पचास लाख का इस पे दिखा रहा है जैसा। आज इसमें जो ट्रेडेड वॉल्यूम आया है, वैल्यू दो करोड़ के शेयर्स खरीदे गए हैं, वॉल्यूम आया है एक करोड़ बत्तीस लाख का। क्वार्टरली में सितंबर और दिसंबर में कमाई हुई है इनकी कुछ चालीस लाख बत्तीस लाख की, फिर घट गई है। ये से, सेल्स है, सेल्स, प्रॉफिट नहीं है। उसके बाद प्रॉफिट में ये थोड़ा सा दिसंबर में 2022 में कुछ बनाया है इन्होंने बीस इक्कीस लाख रुपए। उसके बाद फिर एक करोड़ का साठ लाख, फिर चालीस लाख का माइनस में दिख रहा है। नेटवर्थ भी जो है कांस्टेंट है, लगभग बीस के आसपास चल रही है, अठारह बीस उन्नीस। ईयरली में भी जो है अभी लॉस में है कंपनी, या तो कोई इसको ऑर्डर मिलने जा रहे हैं। और ये ईयरली के रेवेन्यूज़ गिरते ही हुए हैं, सब डाटे इसके गिरते हुए हैं। Visagar Polytex Limited is an India Indian based manufactured of textile manufacturer of textile. The company is engaged in the textile manufacturing, wholesale, retail and trading business. The company deal in ethnic wear, sari, lehenga and suits, interlinking goods as well as a variety of fabrics. वही है, कपड़ा वपड़ा बनाने के है, नए नए तरीके की कपड़े की जो भी चीज़ें बना के, ज़्यादातर लेडीज़ के सब दिख रहे हैं, कपड़े उन्हीं के बनाने की कंपनी है। 1983 की है और फिर प्रमोटर और रिटेलर दिख रहे हैं। और प्रमोटर के पास साढ़े पाँच परसेंट है, रिटेलर के पास 94 के करीब है। देखिए डिलीवरी परसेंटेज भी अच्छा चल रहा है, सत्तर परसेंट ज़्यादातर चल रहा है, आज भी साठ परसेंट के करीब आई है डिलीवरी। और शेयर उठे हैं अट्ठाईस सौ बीस शेयर उठे हैं मात्र। तो ये दो करोड़ की वैल्यू कैसे हो गई फिर? या तो कुल टोटल का बता रहा होगा। यहाँ पे चार हज़ार सात सौ पंद्रह शेयर उठे हैं। ये आज ही का है, नौ तारीख का। तो इतनी जल्दी तो इसमें ज़्यादा कुछ डिलीवरी से बहुत ज़्यादा अंदाज़ा अंदाज़ा नहीं मिल रहा है। सत्तर सत्तर परसेंट की डिलीवरी साठ थी, फिर सत्तर सत्तर हो गई। ये इसमें दिख रही है कि डिलीवरी बढ़ रही है, तो अब ट्रेंड शुरू हो रहा है, लेकिन क्वांटिटी कम है। वैसे एक्सपर्ट कहते हैं परसेंटेज देखो, पॉइंट ज़ीरो एट पैसे से एक सौ सत्ताईस रुपये इक्कीस पैसे तक ये हाई बना चुकी है कंपनी। वो एफ आई एस कहीं दिख नहीं रहे, डी आई एस भी नहीं है, प्रमोटर पाँच परसेंट है, सब इनके पास है, पब्लिक के पास। लेकिन वॉल्यूम बड़ा आया है। अब ये वॉल्यूम जो है ये एफ आई डी एस वाला है, लग तो वही रहा है मुझे ये, लेकिन अब इस ऐसी कंपनी में हो सकता है कि ये कोई ऑपरेटर के पास भी तो हो सकते हैं दो करोड़ रुपए, लेकिन जितना वॉल्यूम आ रहा है ये लग तो बड़े लोगों का रहा है। अपर सर्किट भी लगा है, वॉल्यूम भी आया है।
थोड़ा सा, क्योंकि F I D I S fundamental data आने के बहुत पहले ही शेयर में एंट्री ले लेते हैं और उसको उड़ा ले जाते हैं। जब तक आपके सामने वो डाटा और न्यूज़ और सब आएगी कि इनको ऑर्डर मिले या इनको मुनाफा आ गया, इनके सेल्स बढ़ गई, तब तक तो अभी देखिए डेढ़ रुपये का है, कहाँ पहुँचा देंगे इसको। तब तक आप पकड़ो पकड़ोगे कम से कम नहीं तो दस रुपये पे होगा ये। तो इसमें मुझे लग नहीं रहा है कि ऑपरेटर गेम अब की बार इसमें चल रहा है। वही है कि हो भी सकता है, लेकिन रिस्की तो है ही इसमें, थोड़ी क्वांटिटी में ही इसमें लेना चाहिए, जो भी आपको ठीक लगे, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, जितना आपके लिए भारी ना हो पैसा। बाकी इसमें जो है रेजिस्टेंस एरिया तो ये बन शुरू हो रहा है यहाँ से। अगर ये चल पड़ती है तो अपर सर्किट लगा लगा के सीधे ये पैंतीस से लेके सत्तर इकहत्तर की रेंज में आएगी और इसी चैनल में आके फिर कुछ समय इसमें बिताने के बाद इसको ब्रेक करके ऊपर जा सकती है, अगर एफ I S आ गए हैं तो। वैसे मैंने अभी तक जो भी ऐसे पेनी स्टॉक्स समझे पकड़े हैं वो उनमें एफ I S आ चुके होते हैं और वो फिर दौड़ जाते हैं। तो एक रुपये से डेढ़ रुपये करीब का कितना, एक रुपये तीस पैसे कुछ का चल रहा है शायद ये। तो वहाँ से अगर ये आई तो यहाँ पे आएगा सीधे फिर ये इसी रेंज में तीस, तीस रुपये, तीस नहीं चालीस रुपये समझ लीजिए, चालीस रुपये पे आके रुकेगा। अब ये आ गया अपना चार्ट I Q का चा, चार्ट। इसका जो चार्ट का डिटेल शुरुआत दिख रही 2013 से दिख रही है और उस समय ये मुझे लगता है प्रमोटरों ने या तो ख़रीदारी की तो ये ऊपर चल चढ़ गया है। उसके बाद फिर कुछ लोगों ने जिन्होंने भी बिकवाली की, ये प्रमोटर ही जब ख़रीदते हैं तब शुरुआत में एकदम से तेज़ चाल आती है। फिर पता नहीं क्या हुआ, कैसे ये वापस आ गया, क्या हुआ ये तो जानना मुश्किल है। और कब से इसी रेंज में घूम रहा है ये, एक रुपये डेढ़ रुपये की रेंज में करीब 2017 से इसी रेंज में है, छः सात साल होने वाले हैं। और छोटे से दो डाइवर्जेंस इसमें बने हैं मंथली में। यहाँ पे एक दिख रहा है और एक यहाँ पे दिख रहा है, यानी कि स्ट्रेंथ आनी जो है अंदर से शुरुआत यहीं से हो गई थी 2019 के टाइम से ही। उसके बाद से इसने थोड़ा ऊपर का ऊपर गया और फिर लौट आया है। अब ये वीकली है, वीकली में ये तीन डाइवर्जेंस बने थे यहाँ पे, लेकिन शेयर गिरता रहा। डाइवर्जेंस देने के बाद गिरता रहा, वॉल्यूम की कमी थी, वॉल्यूम कम था। तो डाइवर्जेंस तभी काम करते हैं जब वॉल्यूम भी हो। उसके बाद फिर आगे फिर ये यहाँ आरएसआई में डाइवर्जेंस दिख रहा है और नॉर्मल कैंडल लगाने में एमएसीडी में डाइवर्जेंस दिख रहा है। फिर से डाइवर्जेंस बने वीकली चार्ट में। अब ये बने हैं 2023 के जुलाई में, जुलाई लास्ट में। उसके बाद से अब ये दो बार डबल बॉटम वाले दो टप्पे खा चुकी है इसी इसी रेंज में। यहाँ पे एक बार टच हुआ है, फिर उसके बाद ये घूम घाम के फिर इसी रेंज में आया है। ये दो बार स्टोकैस्टिक के भी टप्पे आपको दिख रहे होंगे। दो टप्पों के बाद अब ये उड़ता है कि तीसरा एक और टप्पा खा के उड़ेगा। उड़ना चाहिए क्योंकि अब आज 20% का सर्किट भी लगा है, वॉल्यूम भी आया है। और पहले कभी जो है तरीके का 20% का अपर सर्किट काफ़ी लंबे समय से पिछले डेढ़ सालों में कहीं भी नहीं दिखा है। और ये वीकली में सैंतालीस एम का वॉल्यूम आया, चार करोड़ सत्तर लाख का वॉल्यूम, फिर ढाई का आया है, दो करोड़ साठ लाख का वॉल्यूम था। और अब की बार वॉल्यूम और बढ़ा है, तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, वीकली में भी खरीदारी हो रही है, जाना ऊपर ही चाहिए। अब फंडामेंटल और वो सब न्यूज़ वो सब बहुत बाद में आएगी। तो जो कुछ भी इसके अंदर अच्छा कुछ शुरू हो गया है तो छोटा पैसा लगाया जा सकता है इसमें।
ये आ गया डेली चार्ट में, ये डाइवर्जेंस हैं, वॉल्यूम था करीब ये पचास लाख का, पचास लाख का वॉल्यूम आया था पहले, उसके बाद फिर ये वापस वही है, इसने अपने सपोर्ट पे आ गया, सपोर्ट रेंज ये वाली है इसकी, उसी रेंज में आ रहा है शायद इससे लगता है। ये है इसकी ये रेंज। और देखें अगर इसमें आरएसआई और मनी फ्लो इंडेक्स, तो वो भी देखिए यहाँ पे आरएसआई सेवेंटी क्रॉस कर चुका है और आपका मनी फ्लो भी एट्टी क्रॉस कर चुका है। एडीएक्स जो है आपका क्रॉसओवर है, स्टोकैस्टिक भी जो है ठीक ही जगह पे है, पहले डाइवर्जेंस भी आए हैं। यहाँ एमएसीडी के डाइवर्जेंस क्या है, अच्छा हाँ तो ये बने थे उसी टाइप की चाल आई, आगे जाके ऊपर गया फिर उसके बाद नीचे आ गया, दोनों साइड के डाइवर्जेंस थे। एडीएक्स तैंतीस था उस समय, अभी एडीएक्स चल रहा है आपके तैंतीस के आसपास। तो ये कुल मिला के कहा जाए तो ये एक्सप्रेस वे पे ये शेयर एंटर हो चुका है, क्योंकि आरएसआई भी सेवेंटी के ऊपर निकल चुका है, मनी फ्लो इंडेक्स भी एट्टी के ऊपर गया, वॉल्यूम भी आया हुआ है, प्राइस भी भागा है तेज़ी से, डाइवर्जेंस भी आए हैं। तो चांस तो इसमें है कि अब आगे ये, अ, दौड़ लगाएगा और हो सकता है तीस चालीस रुपए तक जाके रुके वहाँ पे। ये मैं इसीलिए इस टाइप के stocks बता रहा हूँ कि ये छोटे होते हैं और ये पाँच पाँच परसेंट के अपर सर्किट लगा के भागते हैं, तो रिस्क बड़ा है तो पैसा भी बड़ा बनता है। अब आप एमआरएफ ले लोगे, एक लाख रुपए का एक शेयर है, तो वो क्या पाँच पाँच परसेंट सर्किट लगा के थोड़ा ना चलता है, वो आधा एक परसेंट बढ़ जाए एक दिन छोड़िए एक हफ्ते में, वही बड़ी बात है।
रिस्क थोड़ा इसलिए मुझे दिखा क्योंकि अभी एफ आई एस दिखे नहीं है, मुझे लग रहा है ये first time F I S की एंट्री हो रही है इसमें। प्लस फंडामेंटल तो ख़राब ही हैं इसके, लेकिन चार्ट पे जो है वो दिख रहा है कि बड़े प्लेयर का वॉल्यूम भी आ गया है, बाकी सब है ही है, आर एस आई डाइवर्जन सब आ चुके हैं, प्राइस भी भागा है। एक गड़बड़ हो गई, विसागर पॉलिटेक्स की जगह मैंने जो है यहाँ पे विसागर फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड का चार्ट वो लगा दिया था, तो ये भी लगभग मिलता ही जुलता है धोखे में। ये दस पैसे तक गया है, पॉइंट वन ज़ीरो, और एक सौ सात रुपये का हाई बनाया। छत्तीस करोड़ की कंपनी है। इसमें देखते हैं एफ आई डी एस, अरे इसमें तो है भाई F I S, F I S तो हैं, वो गलत खोल लिया था शेयर। इनके पास तो पाँच परसेंट, इनके पास भी उतना ही हिस्सा है। म्यूचुअल फंड तो आसानी से आते नहीं है, डी आई आए थे पहले, एफ आई एस भी आए थे, लेकिन इनका भी मिलते ही जुलता है। मुझे लग रहा है क्या दोनों एक ही कंपनी है क्या। कुल मिला के एफ आई एस आए हैं इसमें, तो मुझे लग रहा है कि फिर से एफ आई एस आए हैं दिसंबर बाईस के बाद, एक साल बाद। एक साल पहले हो सकता है इनको कोई ऑर्डर वगैरह मिले हों, अब जो है वो तैयार होकर के उनकी डिलीवरी होने जा रही हो या डिलीवरी होने लगी हो, प्रॉफिट्स आने लगे हों, सेल्स बढ़ गई हो, तभी एफ आई एस जो है अब जो है खरीदारी कर रहे हैं, ऐसा मुझे चार्ट पे दिख रहा है। अब छोटा है तो थोड़े दिन में वो भी क्लियर हो जाएगा कि एफ आई एस हैं कि नहीं है। बहुत दिन की बात नहीं, दो तीन महीने के अंदर ही क्लियर हो जाएगा। हो सकता है अगर तेज़ी से शेयर चला, जिस हिसाब से ये एक्सप्रेस वे पे चला गया है, आर एस आई बढ़ गया है इसका, तो हो सकता है हफ्ते भर में ही पता लग जाए इसमें एफ आई एस हैं कि नहीं है। और अगर एफ आई एस आ गए हैं तो फिर तो ये शेयर उड़ जाएगा, बड़ा पैसा बना देगा ये, एक हज़ार को दस हज़ार बना देगा ये। और दस ही हज़ार क्यों बनाएगा, इसको तो चालीस रुपये तक जाना है, एक हज़ार को चालीस हज़ार रुपये बना देगा। यानी कि अगर रिस्की है एक लाख लगाया जाए तो चालीस लाख रुपए बना देगा।